हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं अपने इस चैनल LPMS CLASSES में। तो दोस्तों, अभी तक हम IPC पे, भारतीय दंड संहिता पे चार लेक्चर ऑलरेडी कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख लें, या हमारा इसी video पे जाएं और PLAYLIST में जाकर भारतीय दंड संहिता पे जाकर और क्लिक करें और वो चारों video आपको मिल जाएगा। तभी आपको ये पांचवा video समझ में आएगा। ये पांचवा video है एलिमेंट्स ऑफ क्राइम, जो हमने चौथे video में पढ़ा था। उसमें मानव, Mens Rea है ना, एक व्यक्ति होना चाहिए, मानव होना चाहिए, दुराशय, आपराधिक कृत्य, उसके बाद क्षति, ये चार चीज़ पढ़ी थी ना। एलिमेंट्स ऑफ क्राइम चार एलिमेंट्स होता है, जिसमें से मानव एक एलिमेंट्स हमने लेक्चर चार में किया था। आज लेक्चर पाँच में हम करेंगे दुराशय के बारे में। एलिमेंट्स ऑफ क्राइम जो चार थे उसमें से दूसरा जो एलिमेंट है दुराशय, इसके बारे में आज हम करेंगे। तो आइए दोस्तों, ये लेक्चर थोड़ा बड़ा भी हो सकता है क्योंकि हम इसमें दस केस के दस केस के बारे में बात करेंगे। दस, आठ, नौ, नौ, दस केस केस हम करेंगे इसमें। तो इसीलिए आप इस video को रोक रोक कर बीच बीच में थोड़ा फ्रेश होके फिर देख लें, ठीक है, क्योंकि मैं एक ही में आपको समझा दूंगा इसी video में। और कॉपी पेन लेकर ज़रूर बैठे जिससे कि आप नोट करते रहें। सिर्फ हम केस का नाम बताएंगे, उस केस में हुआ क्या था ये आपको खुद ही रीड करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। क्लियर? तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों देखिए, दुराशय, दुराशय जिसे Mens Rea कहते हैं, ठीक है, किसी का बुरा, किसी का बुरा करना, किसी का नुकसान पहुंचाने की भावना से किया गया कार्य दुराशय होता है। क्लियर? आपराधिक आशय, दोषी आशय या दोषी मन, गलत मन, ठीक है, या दोषी कृत्य या आपके द्वारा गलत काम की भावना से किया गया काम, ठीक है, आपकी गलत भावना से किया गया काम, आपराधिक काम, ठीक है, किसी का बुरा अथवा किसी को नुकसान पहुंचाने की भावना से किया गया कार्य, या जानबूझ के या जानते हुए आपके कार्य से क्षति होगा या बुरा होगा या पता होते हुए आपने ऐसा किया है तो उसे कहा जाएगा दुराशय। क्लियर? Mens Rea. एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, मैं आपको तीन चार एग्जाम्पल देके समझाने की कोशिश करता हूँ, फिर हम केस में चलेंगे। पहला एग्जाम्पल है दोस्तों, मान लीजिए एक चौकीदार है, ठीक है, एक चौकीदार है, वो व्यक्ति किसी कंपनी के बाहर बैठा हुआ है और डाकू आता है, डकैत जो होते हैं वो आते हैं और गन कान पे लगा देते हैं उसको, सर पे, और कहते हैं भाई गोली मार दूंगा वरना क्या है कि फैक्ट्री की ताला खोल। अब क्या है, गार्ड को नहीं खोलेगा तो उसको मार देगा, तो चौकीदार क्या कहता है, गोदाम का ताला खोल देता है और गोदाम में क्या होता है, लूट हो जाती है। लूट हो गई, चोरी हो गई, तो क्या ये गलत है? बिल्कुल गलत तो है, मगर ये दुराशय था इसमें, क्या क्या उस गार्ड जो था, जो चौकीदार था, उसकी सोच में गलत थी? नहीं थी। वो व्यक्ति तो ड्यूटी कर रहा था, मगर अगर वो नहीं तोड़ता तो उसकी जान चली जाती। इसमें दुराशय नहीं था, उसका मन अपराधी नहीं था। क्लियर? अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। मानिए चौकीदार है, गार्ड, एक चौकीदार है, वो बैठा हुआ है और डाकू जो चोरी करने वहां पे आया है, डकैती डालने आया है, उन दोनों, वो दोनों आपस में साठ-गांठ कर रखे हैं, दोनों एक दूसरे को जानते हैं और चौकीदार ने पहले ही उससे मिलकर, चौकीदार ने बात कर रखा है कि भाई अइयो तू मेरे को पिस्टल लगाइयो और मैं ताला खोल दूंगा, लूट कर लेंगे, दोनों आपस में बांट लेंगे। तो ये क्या है दोस्तों, ये अपराध के साथ दुराशय है। क्या है दोस्तों, इसमें दुराशय है। क्यों? क्योंकि आप पहले ही साठगांठ कर चुके थे। पहले में क्या था, पहले में तो जानता भी नहीं था डकैत को, मगर इसमें क्या है, पहले ही इन्होंने जानबूझ के मिलजुल कर लिया है, मिलजुल। तो ये क्या है, ये दुराशय है, तो इसको हम अपराध कहेंगे। ठीक है, तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं। अब मानो मेट्रो बन रही है, क्या बन रही है, आपने दिल्ली वगैरह में देखा है, दिल्ली में मेट्रो है, तो मेट्रो बन रही है। अब क्या है, क्रेन से एक पत्थर उठाया गया। क्रेन जो है, क्रेन में क्या हुआ, एक पत्थर उठा रखा है। जब पत्थर रखा गया था तो क्रेन की जंजीर जो थी वो क्या है, पकड़ी हुई थी। मगर क्या हुआ कि जंजीर से पत्थर क्या होता है, टूट जाता है जंजीर, और किसी मजदूर के ऊपर गिर जाता है और मजदूर की मृत्यु हो गई। तो यह जो अपराध है ये क्या है, ये अपराध तो हो गया, मगर ये दुराशय है तो नहीं, ये दुराशय नहीं है। जांच होने के बाद पता चलता है कि बिना लापरवाही के मृत्यु हुई है, तो ये अपराध नहीं होगा। क्लियर। अब मानिए जो क्रेन था, क्रेन पे तो रोज काम हो रहा था, आज भी लट क्रेन पे लटका हुआ था वो, है ना, जो पत्थर था, मगर वो क्या हुआ, क्रेन टूट गई अपने आप ही। किस वजह से? ये अप्राकृतिक घटना हो गई। ठीक है, तो ये अपराध नहीं है। जो क्रेन से गिरा वो क्रेन वाले की कोई भी गलती नहीं है, उसके मन में कोई दुराशय नहीं था। क्लियर। एक और छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं। अपराध के लिए दुराशय होना क्या है, जरूरी है। देखिए दोस्तों, मैंने बताया था आपको एलिमेंट्स ऑफ क्राइम जब पढ़ा रहा था कि अपराध के लिए जो चार चीज होती है, ये चारों का होना बहुत जरूरी है। अगर एक भी नहीं है तो अपराध नहीं माना जाएगा। ठीक है, चौथा देखते हैं। मानो एक पागल व्यक्ति ने एक ईंट लिया, एक पागल व्यक्ति है, आपके गांव में या शहर में देखा होगा, एक पागल व्यक्ति है, वो क्या है, वो एक ईंट लेता है और दूसरे व्यक्ति को सर पे मार देता है, जिससे उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई। तो यह जो अपराध तो हुआ, मगर सोच समझकर, बताइए, सोच समझकर क्या उसने अपराध किया, दुराशय से किया या दोषी आशय से किया? नहीं, क्योंकि वो तो पागल है, उसको सोचने की शक्ति ही नहीं है, तभी उसको पागल कहा गया ना।
ठीक है, पागल है वह तो सही गलत सोच ही नहीं सकता, तो यह जो अपराध है क्या अपराध होगा? नहीं, गलत तो है मगर यह अपराध नहीं है। क्लियर? पागल के द्वारा किया गया कार्य अपराध नहीं है, इसमें दुराशय है ही नहीं। मैंने बताया था चारों होना जरूरी है, दुराशय भी होना जरूरी है, एक मानव भी होना जरूरी है, तो इसमें एक मानव है, ठीक है, आपराधिक कार्य, आपराधिक कार्य भी हो गया, कोई आदमी मर गया तो क्षति भी हो गया, मगर क्या है, दुराशय नहीं है, तो अपराध नहीं माना जाएगा। क्लियर है दोस्तों? इसमें एक लीगल मैगजीन है, क्या है, लीगल मैगजीन है इसमें। वो क्या कहता है, जो कानूनी उक्ति है वो कहता है दुराशय अपराध की मानसिक तत्व है। दुराशय क्या है दोस्तों? अपराध की मानसिक तत्व है, मतलब इसके बिना तो अपराध हो ही नहीं सकता। कहता है एक्टस नॉन फैसिट रियम निसी Mens sit Rea, मतलब कहता है कार्य किसी को अपराधी नहीं बनाता जब तक आपका मन अपराधी ना हो। मैंने जो बोला आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाहता हूं? कहता है आपका जो काम है वो आपको अपराधी जब तक नहीं बनाएगा जब तक आपका मन अपराधी नहीं हो। मानो आप, आपसे कोई गलता, गलती हो गया कुछ, तो क्या वो अपराध है? नहीं, मगर आप जानबूझ के वो काम कर रहे हैं तो क्या है? अपराध है। आप सोच विचार को काम कर रहे हैं वो क्या है? अपराध है। क्लियर? तो दोस्तों अब हम देखते हैं इसमें जो जितने भी केस हैं जो Mens Rea के बारे में बताया गया है उस केस को एक वन बाय वन करके देखते हैं। पहला केस है दोस्तों क्या है, होब्स बनाम विंचेस्टर कॉरपोरेशन। ये 1810 का इंग्लैंड का केस है। किसका? क्योंकि 1810 में कानून तो था नहीं, 1860 में बना है, तो ये इंग्लैंड का कानून है, ठीक है, जो दुराशय के बारे में निर्णय दे रखा है, उसे देखते हैं। पहला केस कौन सा है? होब्स बनाम विंचेस्टर कॉरपोरेशन, 1860 का, अठा, सॉरी, 1810 का केस है, इंग्लैंड का केस है। इसमें न्यायाधीश कैनेडी, ठीक है, इसमें एक न्यायाधीश कैनेडी है जिन्होंने कहा कि किसी भी अधिनियम की हमें शाब्दिक रूप से व्याख्या करनी चाहिए और जो शब्द कानून में लिखे गए हैं हमें उसी पर आधारित फैसला करना चाहिए, दुराशय को अलग से अस्पष्ट करना चाहिए। कहते हैं दुराशय जो है इसको अलग से स्पष्ट करो, ठीक है। तो इसी में हुआ दो न्यायाधीश आ गए। पहला न्यायाधीश कौन थे? राइट न्यायाधीश। कौन से? राइट न्यायाधीश। और दूसरा जो न्यायाधीश थे उनका नाम था कैनेडी न्यायाधीश। तो राइट का कहना था इस फैसले पे कि मर्डर जो है, हत्या जो है वो अपराध है, मगर इस अपराध में दुराशय भी मौजूद है, जैसे शरीर में आत्मा होती है वैसे ही। अब मानिए आपने किसी व्यक्ति की हत्या की तो क्या बिना दुराशय की कर दी, बिना सोचे समझे कर दी, सोच समझ के किया ना आपने हत्या, तो ये क्या है, ये राइट महोदय ने किया। मगर कैनेडी महोदय ने क्या कहा, कैनेडी जो न्यायाधीश थे उन्होंने कहा कि ये जो एक्ट है, मानिए एग्जाम्पल दिया इन्होंने कि चोरी करना एक अपराध है, ठीक है, मगर चोरी जो किया गया उसमें दुराशय से किया गया या उसकी सोच समझकर नहीं किया गया था। अब जो चोरी किया गया, ठीक है, उसकी सोच समझकर नहीं किया गया था या सोच समझकर किया गया था, यह सब हमें नहीं देखना है, जो एक्ट में लिखा है वही देखना है। ये क्या कहते हैं, हमें नहीं देखना भाई कि क्या क्या एक्ट में लिखा है कि दुराशय होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ऐसा तो नहीं है ना। चोरी का मतलब चोरी, जो दंड है वो दंड दिया जाएगा, चाहे सोच के किया हो या ना सोच के किया हो। इन्होंने ये कहा। क्लियर? अच्छा, अब इसी के आधार पे, इसी के आधार पे क्या है और कुछ निर्णय आए जो इन दोनों महोदय ने, तो क्या है इन दोनों महोदय के किस, किसी जज ने, जज साहब ने, न्यायाधीश ने राइट महोदय की बात मानी और किसी जो जज साहब है उन्होंने कैडनी महोदय की बात मानी और उसी अनुसार से केस आज तक चलते आ रहा है। तो इससे पहले एक और मैं केस बता दूं आपको। दूसरा जो केस है सिराज बनाम रूटजन, ये अठारह सौ पंचानवे का केस है, ये भी इंग्लैंड का केस है। कहाँ का केस है? इंग्लैंड का। जैसे मैंने अभी न्यायाधीश कैनेडी के बारे में बताया था ना, तो राइट्स के बारे में बताया ना इन्होंने क्या कहा। तो ये जो सिराज बनाम रूटजन जो केस था अठारह सौ पंचानवे में इंग्लैंड का केस, इसमें न्यायाधीश राइट ये कहते हैं कि प्रत्येक अधिनियम, प्रत्येक कानून में दुराशय निहित होती है जब तक कि इसके विपरीत या प्रतिकूल साबित न कर दिया जाए। ठीक है, कहते हैं भाई साहब जितने भी केस हैं, जितनी भी क्राइम है, सब में आदमी सोचकर ही क्राइम करता है, तो सब में क्या होता है, दुराशय होते हैं। एग्जाम्पल, व्यक्ति के शरीर में आत्मा होता है जो दिखता तो नहीं है मगर आत्मा होता है ना, वैसे ही हर अपराध में दुराशय होता है, दिखता नहीं है मगर होता है। क्लियर? राइट महोदय और कैनेडी महोदय, अब दोनों की बात सुन लिए। अब इसी के आधार पे आगे केस के डिसीजन दिए गए। तीसरा केस देखते हैं, आर बनाम प्रिंस। दोस्तों जो भी मैं केस पर आ रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको सिविल जज के एग्जाम जो होते हैं जुडिशरी उसमें पूछे जाते हैं, L L B, B L L B, है ना, तो आप या आपको एस आई का जो एग्जाम होता है, है ना, UPSI का एग्जाम होता है, इन सब में पूछा जाता है, तो आप नोट करते चलें। ठीक है, तीसरा जो केस है, मैं देखो दोस्तों बहुत ही आसान शब्दों में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और लेक्चर बड़ा भी हो जाएगा, तो आप, आप अगर बोर हो जाएं तो दोस्तों प्लीज़ इस लेक्चर को रोक दें, फिर बाद में देख लें, मगर मैं इसी लेक्चर में आपको पूरा प्रोवाइड कराने वाला हूँ। क्लियर? तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तीसरा केस था आर बनाम प्रिंस। ये आर बनाम प्रिंस केस है 1875 का। कब का है दोस्तों? 1875 का है। ये अपहरण जो होता है ना, व्यव, सॉरी, ये व्यवहरण के बारे में है। व्यवहरण का मतलब होता है किडनैपिंग, ठीक है, ये इसके बारे में है। क्लियर? मैं आपको ये भी पढ़ाऊंगा कि किडनैपिंग क्या होता है, अपहरण क्या होता है, व्यवहरण क्या होता है, अबडिक्शन क्या होता है, ये सब मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो ये इसके बारे में। तो आपने देखा आर बनाम प्रिंस केस कब आया था, 1875 में। अब इस केस में होता क्या है आप समझिए, आपने केस लिख लिया होगा, अब समझने की कोशिश करिए। इस केस में क्या होता है, एक लड़का है, ठीक है, उसका नाम होता है हेनरी प्रिंस। क्या नाम होता है दोस्तों, हेनरी प्रिंस। और एक लड़की है जिसका नाम है एनी फिलिप्स। क्या नाम है दोस्तों, एनी फिलिप्स। और इंग्लैंड में एक कानून की धारा, इंग्लैंड का केस है तो इंग्लैंड की धारा लगेगी, तो इंग्लैंड की धारा के तहत क्या है, एक कानून में इंग्लैंड की धारा है, उसके तहत यह कहा गया है कि 16 वर्ष से कम आयु की किसी भी लड़की को उसके पिता अथवा कानूनी संरक्षण, ठीक है, की सहमति के बिना अगर ले जा रहे हो या भगा के ले जा रहे हो तो ये अपराध माना जाएगा। क्लियर। अब देखिए दोस्तों क्या हुआ इसमें, आपने ये देख लिया कि एक लड़का है जिसका नाम हेनरी प्रिंस है, एक लड़की है जिसका नाम एनी फिलिप्स है। और इंग्लैंड में एक कानून है कि अगर 16 वर्ष से कम उम्र की लड़की को आप भगा के ले जा रहे हो बिना उसके माता पिता के परमिशन के तो एक अपराध है। क्लियर, ये भी देख लिया। अब क्या होता है इस केस में दोस्तों कि लड़की अपनी मर्जी से लड़के के साथ भाग भागी थी। क्या करती है, भाग जाती है। ये जो एनी फिलिप्स है ये प्रिंस के साथ भाग जाती है, मगर लड़की 16 वर्ष से कम की थी। कितने की थी दोस्तों, 16 वर्ष से कम की थी। इसका मतलब कि उसको सोचने समझने की शक्ति नहीं थी कानून द्वारा। दोस्तों समझने की शक्ति नहीं होती तो भागती नहीं हो तो भाग गई, मगर जो कानून कहता है वो तो कानून कहता है ना, वो कहता है कि भाई 16 साल से नीचे की बच्ची को सोचने समझने की शक्ति नहीं होती, और ये भाग गई और प्रिंस उसको भगा ले जाता है। तभी पुलिस दोनों को क्या करती है, गिरफ्तार कर लेती है। इनके जो फादर होते हैं फिलिप्स के, वो कंप्लेन करते हैं पुलिस के पास, और पुलिस इन दोनों को क्या करते हैं, अरेस्ट कर लेता है। और तब इस मामला को कोर्ट में ले जाया जाता है। ठीक है, जब ये मामला कोर्ट में जाता है दोस्तों तो क्या होता है कि प्रिंस कहता है, ये जो प्रिंस है ये जज साहब को कहता है, जज जज साहब को क्या कहता है प्रिंस, कहता है कि जज साहब कि इस लड़की ने मुझे तो 18 वर्ष बताई थी और वह दिखने में भी 18 वर्ष की लग रही थी। जैसा कि होता है ना कि आप किसी लड़की, कोई लड़की 16 साल की है, अपनी हिंदुस्तान की बात कर लो, और देखने में ऐसे लगी जैसे 20 साल की है शारीरिक रूप से। तो उसी प्रकार से इस प्रिंस को लगा, प्रिंस को वो लड़की ने क्या बोला कि मैं 18 साल की हूँ, लड़की ने झूठ बोला और इसने भरोसा कर लिया। और दूसरी चीज है, इसको देखने में भी ऐसा लग रहा था कि लड़की 18 साल की है। तो ये प्रिंस कहता है जज साहब को, मैंने तो इस भ्रम में इसको लेकर भागा कि यह 18 वर्ष की है और मुझे इसके पिता को हानि पहुंचाने की भावना नहीं थी, तो मुझे दंड नहीं किया जाए। कौन कहता है? प्रिंस के लॉयर जो होते हैं, ठीक है, वो कहते हैं कि भाई मेरे मन में कोई भी इनके पिताजी को हानि पहुंचाना नहीं था, ना ही मेरे को पता था कि ये 16 साल से कम की है, है ना, वरना मैं तो लेके जाता ही नहीं, और ये देखने में भी 18 साल की लग रही है, तो जज साहब मेरे मन में तो दुराशय था ही नहीं, ठीक है, जज तो फिर मुझे दंड नहीं दिया जाए। अब क्या होता है दोस्तों, अब लड़की वालों को बोलने दिया जाता है कोर्ट के द्वारा, कहता है आप बताइए। तो अब लड़की के पिताजी जो थे वो एक क्या कहते हैं, डॉक्यूमेंट दिखाकर साबित कर दे, देते हैं कि लड़की जो थी वो क्या है, 16 वर्ष से कम की थी। कितने वर्ष की है? 14 वर्ष की है। अब क्या करते हैं उनके फादर, किसके फादर? फिलिप्स के फादर, लड़की के फादर क्या करते हैं, कोर्ट में ये दिखा देते हैं कि ये लीजिए, ये लड़की तो अभी 14 साल की है, 16 साल से नीचे की है, ये देखिए डॉक्यूमेंट ये बना हुआ है। अब कोर्ट में दे देता है। अब ये जो है SUPRIME COURT ने निर्णय दिया। कहाँ का SUPRIME COURT? इंग्लैंड का। उन्होंने क्या निर्णय दिया दोस्तों कि प्रिंस दोषी है। क्या निर्णय आया? प्रिंस दोषी है। अब आप ये कहेंगे कि सर आपने तो पिछले लेक्चर में दुराशय वाले में इसी में आपने ये पढ़ाया है कि जब तक दुराशय नहीं होगा तो क्या होगा, आप उसको दंड नहीं दे सकते। मगर दोस्तों आप याद कीजिए, मैंने पहला केस पढ़ाया था होप्स बनाम विंचेस्टर कॉरपोरेशन। इसमें दो बात कही गई, एक राइट्स महोदय थे और एक कौन था, कैनेडी, कैडनी न्यायाधीश थे। तो कैडनी न्यायाधीश ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि भाई जो कानून में लिखा है उसी के अनुसार अगर चोरी लिखा है तो चोरी अगर सोच के समझ के किया हो या सोच समझ के ना किया गया हो उसको चोरी की सजा मिलेगी। तो ये जो न्यायाधीश जो निर्णय दिए वो किनको मानते थे, उन्होंने कैडनी, कैड, कैनेडी न्यायाधीश जो थे उनकी बात को मानते थे और उन्होंने इनको प्रिंस को दोषी दे दिया। क्लियर। अब जूरी ने क्या किया, जूरी जो जूरी पहले क्या होते थे, जूरी होते थे। तो जूरी ने प्रिंस से बोला, क्या बोला कि, कि तुम किसी लड़की के पिता के बिना आज्ञा के उसकी बेटी को भगाकर ले गए, ले गया तो यह नैतिक दोष मतलब गलत कार्य किया। अब तुम कह रहे हो कि मैंने क्या हुआ, मैंने दुराशय, मेरे मन में दुराशय नहीं था, मगर जो कानून बना हुआ है वहां तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि दुराशय होना चाहिए, तो अपराध होगा तो दुराशय होगा और दुराशय नहीं होगा तो अपराध नहीं होगा, ये तो कहीं नहीं लिखा है। तो कानून में तो सीधा कहता है कि 16 वर्ष से कम आयु की लड़की को लेकर भागा हो, भागे हो तो यह अपराध है, बस। क्लियर।
क्लियर हुआ दोस्तों? तो दो अपवाद है, क्या? व्यवहरण और अपहरण, इसके दृराश्य की जरूरत नहीं होती। इन्होंने क्या कहा, इसमें दो अपवाद है, क्या है? व्यवहरण और अपहरण। ठीक है, ये पढ़ाऊंगा मैं आपको, एबडक्शन और किडनैपिंग क्या होता है। ये दोनों में कोई भी दृराश्य की जरूरत नहीं होती। अगर आप किसी को ले गए, पकड़ के किडनैपिंग कर लिया आपने या एबडक्शन कर ली, तो इसमें कोई Mens Rea की जरूरत नहीं है। और प्रिंस को क्या किया जाता है दोस्तों, उसको दोषी करार दिया जाता है, उसको सजा दी जाती है। क्लियर, आपको ये केस समझ में आया होगा। आइए दोस्तों अब दूसरा केस देखते हैं। दूसरा केस कौन सा है दोस्तों? दूसरा केस का जो नाम है, सॉरी दोस्तों, चौथा केस, चौथा केस देखते हैं। चौथा केस का नाम है आर बनाम टॉलसन। आर बनाम टॉलसन, ये क्या है? ये अठारह सौ नवासी का केस है। कब का केस है दोस्तों? अठारह सौ नवासी का केस है। ये द्विविवाह के बारे में बताता है। किसमें? द्विविवाह, एक वाइफ को रखते दूसरी शादी कर लेना, इसके बारे में बताता है। ये केस हुआ था आर बनाम टॉलसन, अठारह सौ नवासी का केस है। और कहाँ का केस है? इंग्लैंड का केस है। अब देखिए, अब फिर समझिए इसको। टॉलसन एक महिला है। कौन है टॉलसन? टॉलसन एक महिला है जिसके ऊपर आरोप है कि पहले पति को रहते दूसरी शादी करने का। क्लियर। अब टॉलसन जो महिला है, महिला की शादी कब हुई थी? तो अठारह सौ अस्सी में होती है और अठारह सौ इक्यासी में उसका जो पति होता है वो गायब हो जाता है। ठीक है, गायब हो जाता है। अब वो महिला छह साल इंतजार करती है, ठीक है, जिससे उसको पता चलता है एक दिन कि उसके पति समुद्र में डूबने से मृत्यु हो गई। ठीक है, जब यह बात सुनी और पति के रिश्तेदारों से बातचीत करके उसको पता चलता है कि सच में उसका पति मर गया है और उसको भरोसा हो जाता है कि उसके पति मर चुके हैं, अब उनका इंतजार करने के नहीं कर, मतलब करने का कोई फायदा नहीं है। और जिसके शादी की वजह से दूसरे पति को सारी बात बता, ये क्या करते हैं कि अब इनको इंतजार करने की जरूरत नहीं है, भाई मर चुके हैं तो अब क्या इंतजार करोगे, है कि नहीं? वो व्यक्ति है ही नहीं, क्योंकि उनके रिश्तेदारों ने भी कह दिया। ठीक है, तो इंतजार अब क्या हो गया, तो वह दूसरी शादी करने, करने की इंतजार करने के बाद पहले उन्होंने इंतजार किया, उसके बाद क्या किया कि जब पता चल गया कि वो व्यक्ति मर चुके हैं हमारे पहले पति, तो इन्होंने इंतजार करने के बाद दूसरी शादी की। दूसरी शादी जिस व्यक्ति से इन्होंने किया उसको अपनी सारी बात बताई कि मेरी पहली शादी उन्नीस सौ अस्सी में हुई थी, एक साल बाद मेरे पति मतलब खो गए या चले गए, आज पता चलता है कि वो डूब के समुद्र में मर चुके हैं। बाद में क्या होता है, जब शादी वादी हो जाती है, उनको सच सच बताने के बाद दूसरी से शादी कर लेती है। बाद में उसका पहले वाला जो पति था जिसके बारे में पता चला कि वो डूब के मर गया, वो क्या करता है, वापस आ जाता है।
उसने देखा कि उसकी जो पत्नी है, ठीक है, उसने दूसरी शादी कर ली है, तो उसने पत्नी के ऊपर क्या किया, द्विविवाह का अपराध आरोप लगा दिया और केस कर दिया। ठीक है, समझ में आया। एक महिला होती है जिसको एक साल बाद उसका पति बिछड़ जाता है, बाद में पता चलता है कि वो डूब के मर गया है। महिला छह साल उसका इंतजार करती है, ठीक है, इंतजार करने के बाद पता चलता है कि वो मर चुकी है, तो ये दूसरा शादी कर लेती है। मगर क्या होता है, पहला पति मरा नहीं होता है, वो वापस लौट के आ जाता है और वो महिला के ऊपर द्विविवाह का केस कर देता है। अब IPC के धारा चार सौ चौरानवे के तहत एक पति के रहते हुए दूसरी शादी नहीं कर सकते। अगर पति का कोई अता पता नहीं है तो सात साल प्रतीक्षा करने तक शादी नहीं कर सकते। क्या है IPC में क्या बताया गया चार सौ चौरानवे धारा में कि भाई अगर आपके पति या पत्नी नहीं है, पता ही नहीं चल पा रहा है, फिर भी आप सात साल क्या करोगे, उनका इंतजार करोगे। ठीक है, अगर इंतजार करोगे सात साल बाद ही आप शादी कर सकते हो, सात साल पहले नहीं, अता पता करोगे सात साल तक। ठीक है, मगर टॉलसन ने 1880 में पहली पहली शादी की और अठारह सौ सत्तासी में दूसरी शादी की, तो सात साल नहीं हुए थे। क्या हुए थे दोस्तों, अस्सी में शादी की, इक्यासी में उसका पति चला गया, तो सात साल कहाँ हुए, छह साल ही हुए ना, सात साल नहीं हुए थे। पहली शादी का सात साल से पहले दूसरी शादी कर ली किन्होंने, इन्होंने, महिलाओं ने, टॉलसन टॉलसन ने। अब देखते हैं कि न्यायाधीश ने क्या निर्णय दिया। न्यायाधीश का निर्णय आया कि जो टॉलसन ने छह साल तक इंतजार किया, और कैसा इंतजार किया दोस्तों, सद्भाव पूर्वक। इन्होंने बिल्कुल दूसरी शादी के बारे में नहीं सोचा, बल्कि पहले पति का इंतजार करती रही। उसको पत, जैसे ही उसको पता चला छह साल बाद कि भाई उनकी मृत्यु हो चुकी है, उनके जो पहले पति हैं उनकी मृत्यु हो चुकी है पति की, तब उसने दूसरी शादी की। ठीक है, उसके मन में क्या था दोस्तों, कोई भी दुराशय नहीं था और उसको कोई अपराध नहीं किया। उसने क्या हुआ, कोई अपराध नहीं किया, और जो जज साहब थे उन्होंने क्या किया, निर्दोष करार दे दिया। अब इन जज साहब ने किनकी बात मानी, राइट्स महोदय की। किन महोदय की, राइट महोदय की। इन्होंने कहा कि भाई देखो, ये महिला सद्भाव पूर्वक दिल से अपने पति की क्या कर रही थी, राह देख रही थी कि आ जाएंगे कल आएंगे। मगर जब उनको पता चल चुका है, और पता किसके द्वारा, उनके रिश्तेदारों के द्वारा बताया गया कि वो मर चुके हैं, तो फिर तो फिर तो इनके पास कोई वजह ही नहीं था रुकने का सात साल। ठीक है, जब नहीं पता चलता है तो रुकेंगे, मगर जब पता चल चुका है कि मर चुके हैं तो फिर रुकने का कोई फायदा नहीं था। इन्होंने सद्भावपूर्वक रुका, उसके बाद शादी किया, तो इसमें इनका कोई दोष नहीं है और इनको निर्दोष करार दे दिया गया। क्लियर है दोस्तों?
क्लियर हो गया। अगला जो हमारा केस है पांचवा केस। अब पांचवा केस को देखते हैं, आर बनाम वहीट एंड स्टॉक। क्या है? आर बनाम वहीट एंड स्टॉक, ये 1921 का केस है, ठीक है। ये भी द्वि विवाह से संबंधित है, क्लियर। ये भी किससे है? द्वि विवाह से संबंधित है। अब दोस्तों इसको भी सो मैं आपको इस केस के बारे में बताता हूं कि इस केस में हुआ क्या था। देखिए दोस्तों, इसमें एक अनपढ़ व्यक्ति था, जो अनपढ़ का मतलब जो पढ़ा लिखा नहीं था, ठीक है, जो अपनी पत्नी के विरुद्ध तलाक दायर किया, ठीक है। क्या किया था? एक अनपढ़ व्यक्ति था, उन्होंने अपनी पत्नी से तलाक लेने के लिए एक तलाक के विरुद्ध, पत्नी के विरुद्ध तलाक दायर किया। और वकील जो साहब थे, वकील साहब जो थे के द्वारा वकील ने तलाक की कागज भेजा। क्या किया? और वकील साहब ने वो तलाक की कागज किसके पास? उस व्यक्ति के पास भेजा। क्या लिख के भेजा कि तुम पढ़ पढ़कर और इसमें हस्ताक्षर करके भेज देना, ठीक है, कि मैं तलाक फाइल कर दूंगा। उसने अपनी पत्नी से तलाक लेना था तो उन्होंने क्या किया, एक वकील साहब का हायर किया, उन्होंने एक कोरियर भेजा कि भाई उसमें लिखा हुआ था कि भाई ये परवर लो और आप इस पर हस्ताक्षर कर देना, मैं तलाक का अर्जी दाखिल कर दूंगा कोर्ट में। मगर वह जो वो तो अनपढ़ व्यक्ति था, मगर उसने क्या किया, उसके पास जब कागज आया तो उसको लगा कि वकील साहब ने क्या किया है, तलाक करवा कर भेज दिया है, और वह खुश हो गया और दूसरी शादी कर लिया। क्या किया, बिना पढ़े, क्योंकि अनपढ़ था, अरे किसी से पढ़वा लेता, पढ़ा भी नहीं, और वो क्या किया दोस्तों, उसने दूसरी शादी कर ली। अब क्या हुआ, अगर अभी तक इसका तलाक नहीं हुआ था, बल्कि कोर्ट में तलाक के लिए अर्जी ही लगाई गई थी, मगर अनपढ़ व्यक्ति ने पहली बीवी के रहते हुए दूसरी शादी कर ली, तो यह समझकर कि वकील साहब ने जो कागज भेजा वह क्या है, हस्ताक्षर करने के लिए था, वह तलाक का दस्तावेज समझकर दूसरी शादी कर लिया। क्या था, जो जो उनके इनके एडवोकेट थे उन्होंने क्या किया, कागज भेजा क्या कि भाई साइन करके भेजो, मगर ये व्यक्ति तो अनपढ़ था, ये सोचा कि अरे भाई सब तलाक हो गया अब तो, और खुश होकर दूसरी शादी कर ली, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, अब पहली बीबी ने, जैसी पहली बीबी को पता चला कि भाई अभी तलाक तो हुआ नहीं और ये दूसरी शादी कर लिया, अब पहली बीबी ने क्या किया, केस कर दिया। पहली जो वाइफ थी उसने केस कर दिया, किसके ऊपर, पति के ऊपर, कि मेरे रहते हुए माय लॉर्ड दूसरी जो महिला है उनसे इसने शादी कर लिया है, ठीक है। तो इनके ऊपर क्या हुआ, केस कर दिया द्विविवाह से संबंधित। अब देखते हैं कि ये केस जब कोर्ट में पहुंचा तो कोर्ट का क्या निर्णय आया। दोस्तों जब ये कोर्ट कोर्ट में पहुंचता है केस तो कोर्ट का फैसला आता है। क्या फैसला होता है दोस्तों? ये जो दोषी है, ये जो अनपढ़ व्यक्ति है, इसको दोषी करार दिया गया। अब आप कहोगे अच्छा इसके मन में तो ऐसा था नहीं, इसने तो इसके मन में नहीं था, इसको पता चला कि नहीं भाई ये सच्चाई बात है, तलाक हो गया। अब देखो कोर्ट ने क्या किया, दोषी करार दे दिया गया कि, और कोर्ट ने तर्क भी दिया। क्यों दिया तर्क? देखिए सारी चीजें स्पष्ट कर दिया, आपको भी समझ में आ जाएगा। कोर्ट ने कहा कि ये व्यक्ति जो अनपढ़ व्यक्ति है ये दोषी है। कहता है तुम दोषी हो और तुम अनपढ़ हो, इसमें तुम्हारी गलती है। अगर तुम्हें पढ़ने नहीं आता था तो किसी से पढ़वा पढ़वा कर पता करना चाहिए था कि यह तलाक की कागज था या एडवोकेट साहब हस्ताक्षर के लिए आपको कागज भेजे थे। अरे ये आप नहीं पढ़े लिखे हो तो इसमें आपकी गलती है। अब ये थोड़ी ना कि आपने किसी की हत्या कर दी और आप कहते हो कि मुझे ये हत्या का दंड तो मृत्यु दंड होता है, आजीवन कारावास होता है, मुझे तो पता नहीं था वरना करता ही नहीं। ऐसे नहीं होता दोस्तों। अगर आपको लॉ की जानकारी नहीं है तो जानकारी ग्रहण कीजिए। ये नहीं कि आप ये कहेंगे हमको पता नहीं था हमने मार दिया, ऐसा नहीं है। तो इसीलिए इनको दोषी समझा गया। क्लियर है दोस्तों? अब दोस्तों अगला जो केस है केस नंबर छः, छठा केस देखते हैं दोस्तों। अब जो अभी तक हमने जो पांच केस देखा दोस्तों, ये कहाँ का केस था? इंग्लैंड का केस था। अब हम देखेंगे जो छठा केस देखेंगे, अब यहां से हम देखेंगे भारत का केस कि भारत में दुराशय पे कौन कौन से केस हुए हैं। क्लियर दोस्तों? तो आइए अब देखते हैं। अब भारत में जो केस हुए, ये जो छठा केस है ये भारत के केस हैं। इसके बाद जो भी केस करेंगे हम सब भारत का ही है। तो ये है मेयर हेंस जॉर्ज बनाम महाराष्ट्र राज्य। मेयर हेंस जॉर्ज बनाम महाराष्ट्र राज्य, ये केस कब का है दोस्तों? ये केस है कब का? 24 अगस्त 1964 का। ठीक है, अब ये केस देखते हैं। मेयर हेंस जॉर्ज जर्मनी का व्यक्ति था। कहाँ का व्यक्ति था दोस्त? दोस्तों जर्मनी का व्यक्ति था। मेयर हेंस नाम का एक व्यक्ति था। हमारे यहाँ एक कानून उस समय हुआ करता था जिसको कहते थे फेरा अधिनियम। फेरा अधिनियम 1947, जिसे फेरा एक्ट के बारे में आप लोग जानते होंगे। ठीक है, कौन सा था? फेरा एक्ट। अब इसमें क्या लिखा हुआ था कि अगर आप विदेश से कोई भी धन, सोना आदि लेकर आ रहे हैं तो आपको फे, फेरा अधिनियम के फेरा अधिनियम के तहत अंतर बताना पड़ेगा। अगर नहीं बताएंगे तो अपराध माना जाएगा। बताने का मतलब था डिक्लेयर करना कि आप सोना ले जा रहे हैं, विदेशी मुद्रा या कोई भी चीज ला रहे हो तो उस पर कस्टम ड्यूटी लगेगी। मगर लोग क्या होता था, कस्टम ड्यूटी बचाने के लिए क्या करते थे, स्मगलिंग करते थे, अवैध काम करते थे और स्मगलिंग के द्वारा सोना पैसा लाते थे।
तो दोस्तों मेयर हेंस ने क्या किया, ये सोना लाया था, ठीक है, इसके पास सोना था, मगर इसने डिक्लेयर नहीं किया। अब क्या होता है, फेरा एक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस, ये क्या था, विदेशी मुद्रा, मुद्रा, विदेशी मुद्रा अधिनियम क्या है, अधिनियम, इसका धारा आठ क्या कहता है, इसका एक धारा में भारत सरकार ने, इसका जो विदेशी मुद्रा अधिनियम है इसका धारा आठ क्या हुआ, इसका एक धारा में आठ के जो एक धारा था इसमें भारत सरकार ने आठ नवंबर उन्नीस सौ बासठ में कुछ बदलाव किया कि अगर आप भारत में सोना, विदेश धन लाना चाहते हैं, विदेशी धन, तो दो प्रकार से ला सकते हैं। कितने प्रकार से दोस्तों, दो प्रकार से। पहला, आप विदेश से चले और भारत में लाना है, ठीक है, और दूसरा लाना है तो विदेश से चले और भारत से कुछ देर रुके और बाद में फिर अन्य देश चले गए। तो ये दो प्रकार से आप ला रहे हैं। अरे भारत में तो रुक तो रहा है आपका फ्लाइट, इसका मतलब भारत में तो रुका ही, आपने यूज तो किया हमारे जमीन का, तो दो प्रकार से आप ला रहे हैं। अब फेरा एक्ट में दोनों तरह से डिक्लेयर करना पड़ता था, बताना पड़ता था, मगर आठ नवंबर उन्नीस सौ बासठ से पहले बताना नहीं पड़ता था। मगर आरबीआई ने एक नोटिस निकाला और नोटिफिकेशन जारी किया कि, कि आपको भारत में से भी माल लेकर जा रहे हैं, कोई भी ऐसा माल, तो आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा। आपने सोना, चांदी, विदेशी मुद्रा, कोई भी चीज हो उसको घोषणा करना पड़ेगा कि आपके पास कितना सोना, कितना धन है। अगर आप भारत में थोड़ी देर के लिए भी रुकना चाहते हैं या रुक रहे हैं फ्यूल के लिए, किसी भी काम के लिए, तो आपको यह बात बतानी पड़ेगी, ठीक है। यही में मेयर हेंस जॉर्ज क्या था, जो जूरी, ये जो मेयर है जर्मनी में एक जूरिस जगह है, वहां का ये व्यक्ति था। तो ये क्या होता है, जूरी से विमान पकड़ा। ये जो व्यक्ति था मेयर हेंस, ये कहाँ से विमान पकड़ता है, जर्मनी का व्यक्ति था, और विमान पकड़ता है कहाँ से, जूरिस से। जूरिस से विमान पकड़ा, जो स्विट्जरलैंड की सरकारी विमान था। किसका विमान था दोस्तों, स्विट्जरलैंड की सरकारी विमान था, ठीक है, स्विट्जरलैंड का सरकारी विमान था। उसके विमान से व्यक्ति फिलीपींस के लिए मनीला जाना चाहता था। फिलीपींस के एक जगह है मनीला, मनीला जाना चाहता था। अब यह विमान मुंबई में रुका कुछ देर के लिए, ठीक है। उसको एक सूचना मिला था कि एक विदेशी नागरिक सोना लेकर यह विमान से जा रहा है और भारत से होते हुए दूसरे देश में लेकर जा रहा है। अब 27 नवंबर को देखो, 8 नवंबर को एक कानून बना और 27 नवंबर को है 19 दिन बाद क्या हुआ कि 27 नवंबर को क्या होता है, जूरिस से चलता है और 28 नवंबर को मुंबई विमान उतरता है। और इसको कहा था, मुंबई में उतरता है। और क्यों इसकी विमान रुकती है मुंबई में? फ्यूल डलवाने के लिए, ठीक है। अब जॉर्ज विमान में नहीं उतरा, ये जो जॉर्ज था ये विमान से नहीं उतरा, वह विमान में ही बैठा रहता है। अब कस्टम वाले जो ऑफिसर थे उन्होंने विमान में जाते हैं और उनकी जांच करते हैं। जांच करने पर जॉर्ज के पास 34 किलो 34 केजी सोना निकलता है और स्मगलिंग अवैध के जुर्म में उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है, क्योंकि उसने अपने सोना 34 किलो का घोषणा नहीं किया था और ये अघोषित सोना था, ठीक है, स्मगलिंग सोना था। अब क्या होता है, अब ये कोर्ट जाता है सेशन कोर्ट में। कहाँ जाता है दोस्तों? पहले एक जाता है सेशन कोर्ट में। पहले जा, आपको पता है ना कि नी, पहले निचली अदालत फिर ऐसे बड़ी अदालत में जाता है। तो पहले ये वहाँ महाराष्ट्र में पकड़ा जाता है, मुंबई में, तो वहाँ के सेशन कोर्ट में केस जाता है। तो सेशन कोर्ट के जो जज होते हैं वो इसको दोषी करार देते हैं। क्या कहते हैं? भाई तुम दोषी हो। अब जो ये जॉर्ज था इसने कहाँ किया अपील? हाई कोर्ट में। तो हाई कोर्ट ने कहा कि इसमें दुराशय नहीं था, क्योंकि इस व्यक्ति को, ये व्यक्ति कहता है कि माय लॉर्ड मुझे तो पता ही नहीं था कि यहाँ कानून बदल दिया गया और मैं तो लेके आ गया, मुझे पता होता तो डिक्लेयर करता, ठीक है। अब, अब ये व्यक्ति ये कहता है तो इसमें हाई कोर्ट कहता है कि हाँ ये व्यक्ति के मन में दुराशय नहीं था, ये निर्दोष व्यक्ति है, इसके बाद में मारा कि इसको छोड़ दिया जाए। उसके बाद इसके बाद क्या होता है कि महाराष्ट्र जो सरकार होती है इसने SUPRIM COURT में अपील कर दिया। हाई कोर्ट कहता है कि भाई दुराशय इसके मन में नहीं था, ये निर्दोष व्यक्ति है। अब ये महाराष्ट्र सरकार चली जाती है कहाँ? SUPRIM COURT. तो SUPRIM COURT क्या कहता है आप देखिए, SUPRIM COURT भी कहता है कि भाई इसको दोषी करार देता है। क्या देता है? दोषी करार। और ये क्या बोलता है दोषी करार देते हुए? कहता है इसके जो कार्य में दुराशय नहीं थी फिर भी इसे दोषी करार दे दिया गया। उस सीमा के उस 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 समय जो सरकार थी वो किसकी थी? सुब्बा राव, सॉरी सॉरी दोस्तों सरकार नहीं, उस समय की जो बेंच थी, ठीक है, वो किनकी थी? सुब्बा राव की बेंच थी। SUPRIM COURT में किनकी, कौन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे? सुब्बा राव, ये SUPRIM COURT के थे। उन्होंने यह कहा कि इसके यह कार्य से भारत के अर्थव्यवस्था पे फर्क पड़ेगा, साथ ही भारत के सुरक्षा पे भी फर्क पड़ेगा, इसीलिए जॉर्ज का कार्य बिना दुराशय के भी अपराध है। क्लियर? जहां पर संसद के बनाए कानून में यह जिक्र नहीं होता कि दुराशय आवश्यक है या नहीं है, तो वहां न ही न भी हो अपराध माना जाएगा। क्लियर? चलिए अगला केस देखते हैं दोस्तों, केस नंबर सात, नाथूलाल बनाम मध्य प्रदेश राज्य उन्नीस सौ छियासठ। दोस्तों लेक्चर बहुत बड़ा हो गया, छत्तीस मिनट का हो चुका है, तो आप चाहे तो इस लेक्चर को बीच में रोककर थोड़ा फ्रेश हो जाए, फिर दोबारा देख लें।
मैं आपका एक दो केस और है जो मैं करा ही देता हूं आपको, ठीक है, इसी लेक्चर में, ठीक है दोस्तों। तो आइए अब देखते हैं सातवां केस क्या था, नाथूलाल बनाम मध्य प्रदेश राज्य 1966 का केस है। इसमें क्या होता है दोस्तों, नाथूलाल एक व्यापारी था, वो गेहूं का स्टॉक रखता था, ठीक है। इस व्यापारी ने गेहूं का भंडारण करने के लिए लाइसेंस का आवेदन किया, मगर इसको लाइसेंस नहीं मिला, ठीक है। फिर भी इसने गेहूं का भंडारण कर लिया। अब इसके गोदाम पर छापा पड़ता है, ठीक है, कि आवश्यकता से अधिक गेहूं का भंडारण कर लिया, मगर उसने गेहूं का भंडारण उतना ही किया था जितना उसने लाइसेंस के लिए आवेदन कर रखा था, मतलब अप्लाई कर रखा था। अब देखिए क्या होता है, कोर्ट का डिसीजन क्या आता है इस मामले में। कोर्ट ने इस व्यापारी को निर्दोष बताया। क्यों बताया यह भी बताता है। तो कोर्ट ने कहा कि यह व्यक्ति निर्दोष है, ये व्यापारी निर्दोष है, क्योंकि यह कहा गया कि इसमें इसके मन में दोषी नहीं था, यह व्यक्ति के मन में कोई दोष नहीं था। अगर मन में दोष दुराशय होता तो वह लाइसेंस के लिए आवेदन नहीं करता और फीस भी नहीं देता, मगर इसने आवेदन भी किया और फीस भी दिया, ठीक है। तो सोच की अब उसे लाइसेंस, उसकी सोच में ये थी कि अब इसको लाइसेंस मिल जाएगी, क्योंकि अब कोई भी व्यक्ति पैसा भी जमा कर दिया है ना, और सारी डॉक्यूमेंट दे दिया, तो भाई फीस मिल ही जाएगी उसको लाइसेंस। तो इनको ऐसा सोच था कि लाइसेंस मिल जाएगा, इसीलिए गेहूं का भंडारण किया। इसका मतलब नाथूलाल के मन में नुकसान पहुंचाने का नहीं था और उसके मन के दुराश, इसके मन में दुराश नहीं था, इसीलिए उसे निर्दोष करार दिया गया। क्या करार दिया गया दोस्तों? निर्दोष करार दिया गया, ठीक है। सातों सातों के, के, केस क्लियर। अब लास्ट के, केस हम देखते हैं, आठवां केस। आठवां केस है मलहन के ए बनाम कोरा बीबी कुट्टी। कौन सा केस है दोस्तों? मलहन के ए बनाम कोरा बीबी कुट्टी। ये उन्नीस सौ छियानवे का केस है। इस केस में क्या होता है, IPC की धारा 379, जिसको कहते हैं चोरी, चोरी की धारा ना, <coughs> सॉरी दोस्तों, चोरी की बात करता है। किसकी बात करता है? 379, तीन सौ उनासी चोरी की बात करता है। इसके बारे में हुआ इस केस में क्या होता है दोस्तों, आरोपी व्यक्ति एक फाइनेंसर कंपनी का था। किस कंपनी है? फाइनेंस, जैसे आप देखते हो बजाज फाइनेंस है ना, ऐसे ही एक फाइनेंसर कंपनी होती है। और पीड़ित व्यक्ति, पीड़ित व्यक्ति जो कौन था, जिसके पास बाइक था, जिसने फाइनेंस से बाइक लिया था। अब जो पीड़ित व्यक्ति के लिए फाइनेंस किया गया था, अब यह जो जिसने फाइनेंस पे बाइक लिया वो समय पे किस्त नहीं देता है, ठीक है। और ये जो कंपनी होती है फाइनेंसर कंपनी, वो क्या करता है, बाइक उठा लेती है और जब्त कर लेती है। अब भाई आपने फाइनेंस पे बाइक लिया, लोन पे बाइक लिया है, तो अगर आप समय पे लोन फाइनेंस पैसे जो किस्त है नहीं दोगे तो आपसे बाइक ले लेगा, वो बाइक ले लेता है।
अब क्या होता है, दूसरी पार्टी जिसकी बाइक उठा ली जाती है, जो फाइनेंस का पैसा नहीं देता है, वो व्यक्ति रिपोर्ट लिखवा देता है कि मेरी बाइक चोरी कर ली गई। कहाँ? पुलिस स्टेशन में जाकर, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, कोर्ट का निर्णय क्या आता है। कोर्ट कहता है कि फाइनेंसर को निर्दोष करार दिया जाता है। किसको? फाइनेंसर को। और कहा गया कि चोरी में दुराशय साबित करना पड़ता है भाई, और इसकी कोई दुराशय नहीं थी। आपने आपने क्या किया? आपने बाइक लिया, किस पे लिया? फाइनेंस पे लिया था, तो आपको पैसा देना चाहिए था। अरे भाई, कंपनी पैसा दी थी आपको तो पैसा देना चाहिए था, आपने पैसा नहीं दिया, उसने उसने गाड़ी उठा ली, तो इसमें कोई उसका दुराशय नहीं था। क्लियर? और इसको निर्दोष करार दिया गया। ऐसा ही दोस्तों एक छोटा सा केस है, मैं उसके बारे में ऐसे ही बता देता हूँ। नौवां केस है जे हरिप्रसाद बनाम राज्य, ठीक है। इसमें क्या हुआ था, इसमें भी चोरी के बारे में ए, क्या होता है कि नौकर, एक नौकर होता है, एक मालिक होता है, तो नौकर के कार्य के अपराध मालिक माना जाता है, ठीक है। कार्य के लिए अपराध कौन माना जाएगा? मालिक, ठीक है। अगर कोई नौकर गलती करता है तो उसकी अपराधी किसको माना जाएगा? मालिक को, ठीक है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम Mens Rea जो था, जो दुराशय आपराधिक मन के बारे में जो भी ये केस था, इसको मैंने आपको डिटेल से समझाया है। आपको अच्छा लगा होगा और दोस्तों आपको समझ में भी आया होगा। किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी है तो हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके टाइप करें और हमारे पास भेज दें। और दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों से शेयर कर दें और दोस्तों अपना कमेंट ज़रूर दें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, जिससे कि हम और अच्छे से आपको समझा पाएँ। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आशा करता हूँ कि हमारे द्वारा जो ये समझाया गया आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगला वीडियो छठा वीडियो आएगा, ठीक है, उसमें हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो उस वीडियो में आगे पढ़ेंगे कि और भी आगे जो चीज़ है, स्टेजेस ऑफ क्राइम क्या होते हैं, है ना, स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी क्या होता है, ये सब हम देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।